Hello friends, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज मैं आपसे वीडियो में डिस्कस करूंगा Red brick और Flyash brick के बारे में। दोस्तों अगर आप अपने घर बनाने की सोच रहे हैं, साथ ही दोस्तों अगर आप कंफ्यूज हैं कि कौन सी Brick हम इस्तेमाल करें, तो इस वीडियो में आपको दोनों के बारे में बताऊंगा, जिससे आपको काफ़ी आइडिया मिलेगा। अगर कोई कन्फ्यूज़न है तो वो भी दूर हो जाएगी। सो प्लीज़ वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखना। अगर दोस्तों मैं बात करता हूँ पहले Red brick के बारे में, तो जैसे कि दोस्तों आपने काफ़ी सालों से देखा हो कि पहले घरों में मिट्टी से घर बनाए जाते थे, फिर हमारा जो Brick बनी थी वो Red brick ही बनी थी। अब दोस्तों आपने अक्सर आज के टाइम में बहुत से घर ऐसे भी देखे होंगे जहाँ पे हमारी Flyash brick भी इस्तेमाल हो रही है। तो दोस्तों अगर मैं इनकी डिफ्रेंशिएट की बात करूँ तो पहला अगर हम पहला इसका मैन्युफैक्चरिंग को लेके चलते हैं, तो जैसे कि आपको पता ही है कि जो Red brick होती है वो हमारे अपने गाँवों में या फिर सिटी वगैरह में भी देखा होगा कि काफ़ी बड़े-बड़े हमारे भट्टे होते हैं जहाँ पे लेबर जो होती है वो हाथ से बनाती है और फिर उनको पकाया जाता है। और दोस्तों ये हमारी क्ले सॉइल होती है और भी, और जो हमारा रहता है Flyash brick तो वो हमारी मशीन से बनती है। जैसे कि आप देखेंगे यहाँ भी दोस्तों हमारी मशीनरी रहती है और हमारा सीमेंट, फ्लाई ऐश और कुछ केमिकल्स होते हैं उनसे मिलके बनी होती है। अगर दोस्तों मैं बात करूं यहाँ पे शेप एंड साइज़ की, तो हमारा जो Red brick है, अक्सर आपने दोस्तों देखा होगा कि ये Brick हमारी जब हाथ से बनाते हैं और जब इसको पकाने के लिए भट्टी में डाला जाता है तो उसकी शेप है ना प्रॉपर नहीं रहती, कहीं ना कहीं इरेगुलर शेप हो जाती है, उबड़ खाबड़ बोल सकते हैं। अगर बात करें फ्लाई ऐश की, तो दोस्तों ये इस तरीके से बनाई जाती है कि अगर आपने कोई इसकी फ्रेम में जो शेप और साइज़ दिया है वही शेप आपको नाइन्टी परसेंट या नाइन्टी फाइव परसेंट आपको वही मिलेगा वो प्रॉपर बनने के बाद। अगर दोस्तों बात करें तीसरे डिफ्रेंशिएट की, तो हमारा जो रहता है वेस्टेज जो रहती है हमारी इस Brick की, जो Red brick रहता है, वो आप ये समझ लीजिए कि टेन परसेंट वेस्टेज तो होना ही होना है। तो यहाँ पे दोस्तों अगर आपकी साइड पे ईंट आती है तो आपकी जो लेबर होती है वो अनलोडिंग करती है साइड पे, तो वहाँ पे आप देखेंगे कि काफ़ी ईंटें आपकी टूट जाती हैं, जो कि देखा जाए तो आपको यूज़ तो करनी होती है लेकिन जो प्रॉपर यूज़ करने वाले होते हैं वो नहीं कर पाते हैं। और अगर हम बात करें दोस्तों फ्लाई ऐश की, तो इसमें इतनी वेस्टेज नहीं है। वेस्टेज होती है इसमें थोड़ी बहुत, ऐसा नहीं है कि नहीं होती है, लेकिन इतनी नहीं होती है। अगर बात करें हमारा जो Red brick था वो टेन परसेंट वेस्टेज हो रही थी, तो हमारा ये कह सकते हैं कि लेस देन टेन परसेंट रहती है, यानी कि पाँच परसेंट के आसपास रहती है। अगर दोस्तों बात करें हमारे वेट की, तो दोनों के वेट में अगर बात करें तो हमारा जो Red brick रहता है वो दोस्तों ढाई फीट ढाई के जी यानी कि ढाई किलो से ऊपर ही रहती है ईंट, उससे कम नहीं रहती है। और फ्लाई ऐश हमारी ढाई के जी के पास होती है। तो ये चीज़ भी आप ध्यान रखें जब आप कोई स्ट्रक्चर बना रहे हैं तो वहाँ पर फ्रेम स्ट्रक्चर में भी अगर देखा जाए तो आप इसको थोड़ा बहुत वेट के हिसाब से वेरिएशन कर सकते हैं। तो फ्लाई Flyash brick हमारी Red brick से थोड़ी हल्की होती है। अगर दोस्तों इसकी एक और एडवांटेज की मैं बात करूँ तो वो ये है कि देखिए जब आप इसको अपने किसी दीवार वगैरह में इस्तेमाल करते हैं तो वहाँ क्या होगा कि जहाँ पे हमारी दीवार की जो एक आ, कह सकते हैं वर्टि वर्टिलिटी आएगी, यानी कि कितना एकदम प्लेन सरफेस आएगा हमारा, जिससे कि आप क्या करेंगे जब आप कभी प्लास्टर करेंगे तो आप वहाँ पे प्लास्टर की मोटाई को कम रख सकते हैं। साथ ही जो इसके जो जॉइंट्स होते हैं आपको उसको फ्लप करते हैं दीवार की चिनाई के लिए, वहाँ पर भी इतना मोटा मसाला नहीं लगाने की जरूरत पड़ती है। तो उससे क्या होगा कि आप कॉस्ट ऑफ मोटार, सैंड या सीमेंट की भी आप डिक्रीज कर सकते हैं अगर आप फ्लाई ऐश इस्तेमाल करते हैं। लेकिन अगर बात करें हम Red brick की, तो दोस्तों आप चाहे कहीं भी इस्तेमाल करें उसको, वहाँ उसकी एक तो प्रॉपर जैसे मैंने बोला शेप नहीं होती है, तो जब आप उसको इस्तेमाल करेंगे दीवारों में तो वहाँ पर प्लास्टर की भी मोटाई ज़्यादा देनी पड़ जाती है उसकी शेप की वजह से, जाकि हमारा जो प्लेन सरफेस आपको प्लास्टर में लेना पड़ेगा। तो ये एक डिफ्रेंशिएट जो है वो मुझे काफ़ी बेहतर लगा फ्लाई ऐश में। अगर दोस्तों मैं एक चीज़ की बात और करूँ तो जो आपके टेम्परेचर वगैरह रहते हैं, आप देखेंगे कि जो गर्मी में काफ़ी हीट हो जाती है हमारे रूम में, तो जो नॉर्मली हम फ्लाई ऐश इस्तेमाल करते हैं तो दोस्तों ये तो जैसा टेम्परेचर रहेगा उसके हिसाब से ही दोस्तों और हीट हो जाता है हमारा रूम। लेकिन अगर बात करें फ्लाई ऐश की तो वहाँ पे जो हमारा टेम्परेचर है तो उसको काफ़ी हद तक कंट्रोल करके रखती है ये Brick. तो यहाँ भी दोस्तों एक, एक एडवांटेज ही है। और दोस्तों अगर तीसरी नेक्स्ट पॉइंट की बात करूँ तो मैं आप देखेंगे कि जो हमारा लाइफ रहती है Brick की, तो वो as compare to red brick के हिसाब से देखा जाए तो हमारा जो फ्लाई ऐश है उसकी काफ़ी ज़्यादा होती है, क्योंकि दोस्तों हमारा जो कंप्रेसिव स्ट्रेंथ रहती है, अब स्ट्रेंथ जैसे कोई भी स्ट्रक्चर उस, उस कोई भी कंक्रीट हो उसको भी स्ट्रेंथ से ही चेक करते हैं, या Brick हो तब भी उसको स्ट्रेंथ से करते हैं। तो वहाँ भी देखा जाए तो हमारी जो फ्लाई ऐश की रहती है वो ज़्यादा रहती है as compare to red brick के हिसाब से। तो यहाँ पे अगर मजबूती की बात करें तो वो भी हमारा इससे आगे ही है जो फ्लाई ऐश Brick है। तो यहाँ दोस्तों हमें कुछ ऐसे इसके एडवांटेज मिलते हैं जो जो कि देखा जाए तो हम अगर कंपैरिजन करें तो फ्लाई ऐश से Brick जो है हमारी Red bricks से कहीं ना कहीं बेहतर है। तो जनरली देखेंगे आपके आज के टाइम में जो हो रहा है वो आप दस घरों में से जो फिफ्टी परसेंट या चार से पाँच घर ऐसे होंगे जहाँ पे आपको फ्लाई ऐश इस्तेमाल हो रहा है, जो कि अब धीरे धीरे इसका ट्रेंड बढ़ रहा है। तो यहाँ पे हम एक चीज़ की बात करें तो जो एडवांटेज और डिसएडवांटेज की बात है तो वो मैंने एक तरह से वेरिएशन कर ही दिया है। साथ ही दोस्तों अगर मैं कॉस्ट की बात करूँ कि दोनों में कॉस्ट में क्या अंतर आ जाता है, तो देखिए ये तो चीज़ डिपेंड करेगी कि आपके एरिया लोकेलिटी के ऊपर, स्टेट के ऊपर। और साथ ही अगर मैं एक चीज़ की और लेके चलूँ तो जो हमारा मेन कॉस्ट का एक एज आ अप्रोक्स अंदाज़ा बताऊँ तो आपको जो नॉर्मली हमारी Red brick रहती है वो दोस्तों आप अगर आप एक सही Brick लेंगे जो कि ठीक ठीक ठाक होनी चाहिए, वो छः रुपये से आठ रुपये पर पीस के हिसाब से मिलती है एक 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 ईंट। और अगर आप इसकी बात करें जो हमारा रहती है Flyash bricks, तो वो हमारी उससे कम रहती है, उसको लेके चल सकते हैं तो हमारा पाँच से छः रुपये के आसपास एक Brick आती है। तो दोस्तों ऐसा है लोगों के माइंड में ये मिथ काल्पनिक बातें थी कि अभी हम Red brick ही इस्तेमाल करेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैं बुरी किसी भी ईंट को नहीं बोल रहा हूँ कि Red brick ख़राब है या फिर कह सकते हैं Flyash bricks अच्छी है या वो ख़राब नहीं है। दोस्तों यहाँ पे मैंने ये दोनों के बीच का जो हमारे डिफ्रेंशिएट होते हैं, हर एक चीज़ में दो चीज़ों को लें तो उसमें कुछ ना कुछ अंतर होते हैं, तो वो मैंने यहाँ पे आपको डिस्कस करने की कोशिश की है। तो आप एक अच्छे से समझ सकेंगे कि कौन सी ईंट कहाँ कैसे बेहतर है। अगर दोस्तों बात करें तो फ्लाई ऐश ये आने वाले फ्यूचर का एक एक एग्जाम्पल है कि आप देखें कि ज़्यादातर आपको जो आज दस घरों में चार घर आपके फ्लाई ऐश के हैं वो आगे चल के आपको ज़्यादा ही मिलने वाले हैं, क्योंकि लोग बार आगे जो भी रहेगा वो हमारा एडवांस होने वाला है, ना कि पीछे जाने वाले हैं।
तो अगर हम जैसे मैंने बोला कॉस्ट को भी लेके बोल दिया और ड्यूरेबल लाइफ को भी बोल दिया, साथ ही जो डिफरेंशिएट मेन मेजर पॉइंट है वो भी डिस्कस कर लिए। आई होप आपको डिस्कस क्लियर हुए। इनके अगर कोई डाउट है इनसे रिलेटेड तो वीडियो में कमेंट कर देना, वीडियो अच्छी वीडियो को like जरूर कर देना और दोस्तों चैनल subscribe नहीं किया तो subscribe भी कर देना। Thanks for watching video, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो।